पिछली सरकारों ने देश के पूर्वी क्षेत्र के विकास पर कोई खास ध्यान नहीं दिया था। यह क्षेत्र विकास और विभिन्न सुविधाओं से वंचित रहा। ये इस बात से समझा जा सकता है कि देश के 18,000 से अधिक गांव जहां बिजली नहीं पहुंची थी, उनमें से ये आंकड़ा जरा देश के लिए चौंकाने वाला है। उनमें से 18,000 में से 14,582 यानी करीब करीब 15,000 गांव ऐसे थे जो हमारे पूर्वी क्षेत्र में थे, और उनमें भी यानी 14,582 गांवों में से 5,790 यानी करीब करीब 6,000 गांव नॉर्थ ईस्ट के थे, पूर्वांचल के थे, पूर्वोत्तर भारत क्षेत्र के थे। आप देखिए, ये आप टीवी पर देखते होंगे, मैंने उसका नक्शा रखा है, जो लाल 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 टपके दिखते हैं ना आपको, ये सारा इलाका अंधेरे में था। अब मुझे बताइए, अगर सबका भला करने के लिए सोचते तो ये हाल होती क्या? लेकिन वहां लोग कम हैं, पार्लियामेंट की सीटें भी कम हैं, तो उन सरकारों को कोई ज्यादा फायदा नहीं दिखता था। देश की सेवा राजनीतिक फायदे से जुड़ी हुई नहीं होती है। देश की सेवा देशवासियों के लिए होती है। और मेरा हमेशा से यह मानना रहा है कि भारत की विकास की यात्रा में और गति आएगी जब हमारे पूर्वी क्षेत्र में रहने वाले लोगों को यहाँ के समाज का संतुलित विकास भी तेज गति से होगा।